सुनाक्षी सिन्हा और जाहिर इकबाल आज व्यानी 30 जून को शादी के बंदन में बंज़ाएंगे शाम को दोनों ने एक ब्राण रिसेप्शन पार्टी का आयोजन भी किया है जिसमें सभी सितारे दूम मचाएंगे इस कबर से उनके फैंस के बीच काफी उत्सा है शादी को लेकर चर्चाओं के बीच एक सवाल और भी उट्रा है कि क्या सुनाक्षी इसलाम धर्म अपनाएंगे ये तो आप सभी जानते हैं कि सुनाक्षी और जाहिर के प्यार के बीच धर्म की दिवार कब से खड़ी है इसे चीज को लेकर इनकी लव स्टोरी काफी ट्रॉल हुई लोगों ने तरह तरह की बाते बनाएं लेकिन अब आखरकार जहीर के पिता इकबार रतनसी ने इस कबर को लेकर अपनी बात सामने रखी और सभी के सवाल का जवाब देते हुए साफ किया कि सुनाक्षी धन परि प्रॉमे का नहीं होगी उन्होंने कहा कि यह मिलन दो दिलों का मिलन है और इसमें किसी भी धर्म का हस्तक शेप नहीं है शादी से पहले सुनाक्षी की पिता और अभी नेता शत्रुदन सिन्हा ने अपने होने वाले दामाज जहीर से मुलाकात की पहले खबरे थी कि को देट कर रहे हैं और आपिरकार शादी कर रहे हैं सादी के बाद यह जोडा मूंबए में शिल्पाशिति के रेस्टुरेंट पेस्टेंड में Grant रिसेप्षंट पार्टी होस्त करे इस पार्टी में हुमा कुरेशी और आयोउश श्र्मा समेथ कई हस्तियां सामल होने की उ सुनाक्षी और जाहिर की शाधी की रसमें 20 जून से ही शुरू हो गई थी। हल्दी मेहंदी की रसमें परिवार और करीबी दोस्तों के बीच संपन हुई। एक रसम के दोरान सुनाक्षी को एमोशनल होते देखा गया। जाहिर की मूँ बोली बहल जन्नत वासी ने शुनाक्षी का रदन सी परिवार में स्वागत किया। जससे सुनाक्षी भावुक हो गई और अपने आसू पोच्टी नजर आई। शाधी के बाद सुनाक्षी और जाहिर अपनी रहे घर में शिफ्ट होने वाले हैं। शुनाक्षी अपने पिताश शत्रुण सिना का घर छोड़ कर एक नए जीवन की शुरुवात करेंगी। शत्रुण शुना ने एक इंटिव्य में बताया था कि वे अपनी बेटी को अपने आखों के सामने रखना चाहते हैं। और जब सुनाक्षी अपने घर में शिफ्ट होंगी, तो यह उनके लिए खुशी और दुख का मिला जुला पल होगा। सुनाक्षी और जहिर अब शादी शुदा कबह हैं और अपनी नई जिन्दही की शुरुवात कर रहे हैं। प्रांस और भरिवार दोनों ही इस जोड़े के खुशाल जीवन की काम ना कर रहे हैं। दोस्तों स्कवर में फिलहाल इतना ही बाकी बॉलिवूड और अंटेटेन्मेंट इंडास्ट्री की तमाम चिलबुरी कौसत के लिए जुड़े रहे हमारे चानल के सान।